अस्सलामुअलैकुम। यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ कि मौसम कितना अच्छा हैगा। बारिश हो रही है, देखिए। और जैसी बारिश होती है तो मौसम अच्छा ठंडा हो जाता है और थोड़ी देर बाद धूप निकल के फिर वापस से मौसम गर्म हो जाता है। तो ये आजकल पता नहीं क्या हो रहा है, बारिश होती है फिर एकदम से धूप निकल आती है। तो दो चार दिन से ऐसा ही चल रहा है मौसम तो। यहाँ पर मेरी आवाज़ भी आपको ऐसी लग रही होगी कि तो अभी मैं सो के उठी थी, इसलिए मेरी आवाज़ ऐसी हो रही है। यहाँ पर मैंने काम अपना शुरू कर दिए हैं घर के। तो ये मैंने घी मलाई इकट्ठी हो गई थी तो मैंने घी बनने रखा था। तो यहाँ पर मैं घी बना रही हूँ। काफ़ी दिन हो गए थे मतलब पंद्रह एक दिन हो गए थे मेरी मलाई इकट्ठी होके। मैंने सोचा चलो पहले घी बना लेते हैं, फिर सब्ज़ी वगैरह काट के रखी थी और घी बना रही थी और लाइट चली गई हमारी। ये देखिए कितना सारा घी बना है। यहाँ पर मैंने सब्जियाँ भी काट के रखी हैं, gobi aur aloo। तो gobi aloo को हमें अच्छे से पहले बहुत सुकून से काटती हूँ मैं गोभी, क्योंकि इसके बीच में छोटे छोटे एकदम कीड़े निकल आते हैं तो इसलिए मुझे इसको बहुत ध्यान से काटना पड़ता है। यहाँ के इसके कोनों में छुपे रहते हैं कीड़े तो मैं पहले इसको गर्म पानी में डालती हूँ थोड़ी सी देर के लिए, अच्छे से चेक करने के बाद, ताकि जो भी कीड़े वगैरह हों तो वो ऊपर आ जाएँ। फिर बाद में मैं ठंडे पानी में डाल के रख देती हूँ इसको। तो इसलिए आप लोग ज़रा जब भी गोभी लें तो इसको बहुत ध्यान से देखें, क्योंकि हमें ऊपर से तो दिख जाते हैं बड़े बड़े कीड़े, लेकिन अंदर छोटे छोटे रहते हैं। अब यहाँ पर इसके लिए मैं टमाटर काट रही हूँ, चार से पाँच टमाटर ले लूँगी। और ये देसी टमाटर है, वो खट्टे होते हैं ना तो इससे सब्ज़ी अच्छी बनती है, इसमें थोड़ा खट्टा खट्टा फ्लेवर आता है। इसको मैं अलग से पीस लूँगी। और यहाँ पर मैंने गैस पर एक बर्तन चढ़ा दिया है, उसमें मैं दो चम्मच तेल डाल दूँगी और फिर चॉप करी हुई प्याज डालूँगी। प्याज को हमें पीसना नहीं है, सिर्फ चॉप करना है। तो बारीक बारीक चॉप करके डालेंगे ना, उसको अच्छी गुलाबी कर लेंगे तो उससे अच्छी बनती है सब्ज़ी। और पिसी हुई से तो फिर वो मसालेदार अलग सी बन जाती है, इससे थोड़ी अच्छा टेस्ट आता है इसका। तो चॉप करके हम प्याज डाल देंगे और उसमें ज़ीरा वगैरह नहीं डालती मैं, बहुत से लोग ज़ीरा डालते हैं, गरम मसाला डालते हैं, मुझे पसंद नहीं है, तो इसलिए मैं सिर्फ प्याज से ही बघारती हूँ इसको। प्याज के बाद इसमें मुझे स्किप हो गया वो वीडियो थोड़ा सा, जो मैंने टमाटर पीसे थे ना, वो पिसे हुए टमाटर इसमें डालना है। टमाटर पीस के डालते हैं तो अच्छा है ना, गले हुए रहते हैं ना तो वह ज़रा में गलने में आसानी हो जाती है और अच्छे से बनती है सब्ज़ी। बाकी के सूखे मसाले डाल दूँगी, वही नॉर्मली घर घर के पिसी मिर्ची, पिसे धनिया, पिसे हल्दी और अदरक लहसुन का पेस्ट, और इसको डाल के हमें पाँच से दस मिनट अच्छी मंदी आंच पे भूनना है। और फिर मैंने इसमें अजवाइन डाली है, अजवाइन से भी इसका अच्छा फ्लेवर आता हैगा और ये हज़म भी हो जाती है, क्योंकि गोभी थोड़ी भारी होती है, इसलिए हमें अजवाइन डालना चाहिए। फिर उसके बाद इसमें मैं नमक वगैरह डाल के और ये गोभी डाल के इसको मिक्स कर लूँगी। अच्छे से मिक्स करके और फिर गोभी को भी हमें पकाना है, उसके गलने तलक ढक के रख दूँगी। बीच में एक दो बार, एक दो बार चलाना है, चेक करना है, वरना क्योंकि मैंने इसमें पानी बिल्कुल नहीं डाला है। आपने देखा मैंने पानी बिल्कुल नहीं डाला है, ये अपने खुद का पानी छोड़ती है, उसमें आलू भी गल जाते हैं और गोभी भी बन जाती है। और अब इसमें मैं ना कसूरी मेथी ऐड करूँगी और ये कसूरी मेथी से इसका फ्लेवर अच्छा आता है। तो कसूरी मेथी भी डाल दी मैंने और ये इसमें मैंने थोड़ा सा वो डाला है, पिसा आमचूर, बिल्कुल ज़रा सा डाला है ताकि उससे ना हट हल्का हल्का खटासपन आती है ना तो अच्छा लगता है। और हरा धनिया डाल दूँगी और हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाएगी। हरा धनिया डालने के बाद थोड़ी सी देर में इसको ढाँक के रख दूँगी तो हरे धनिया की खुशबू अच्छे से बस जाती है इसके अंदर तो अच्छी बन जाती है सब्ज़ी। यहाँ पर हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है और कैसी लगी आपको मेरी वीडियो बताइएगा और है ना मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और दुआ में मुझे याद रखिएगा। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। और मेरी वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करा करिए आप लोग। अल्लाह हाफिज़।